तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं यश और आज हम एक हज़ार वर्ड की डिक्टेशन करेंगे और ये डिक्टेशन ग्यारह मिनट में पूरी होगी क्योंकि ये नब्बे की स्पीड होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं और लास्ट में मैं इसको स्क्रॉल कर दूंगा पाँच पाँच सेकंड, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं। तो डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकेंड बाद। कलाम का बचपन। पैरा। कलाम का जन्म पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को तमिलनाडु के रामेश्वरम कस्बे में एक मध्यम वर्गीय तमिल परिवार में हुआ था। उनके नाम में अबुल पाकिर एवं जैनुलाब्दीन क्रमशः परदादा, दादा एवं पिता के नाम हैं। उनका पुश्तैनी घर रामेश्वरम स्थित सुप्रसिद्ध मंदिर से थोड़ी दूर दूरी पर मस्जिद वाली गली में अवस्थित था, जो उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में चूने पत्थर और ईंट से बना पक्का और बड़ा घर था। यह इलाका मुस्लिम बहुल था, लेकिन वहाँ कुछ हिंदू परिवार भी थे जो अपने मुस्लिम पड़ोसियों के साथ मिलजुल कर रहते थे। पैरा। कलाम के पिता जैनुलाब्दीन और माता आशियम्मा थी। उनके पिता की कोई बहुत अच्छी औपचारिक शिक्षा नहीं हुई थी और न ही वे कोई बहुत धनी व्यक्ति थे। इसके बावजूद वे बुद्धिमानी थे और उनमें उदारता की सच्ची भावना थी। वे अपनी आजीविका नाविक के रूप में कमाते थे। उन्होंने लकड़ी की नौकाएं बनाने का काम शुरू किया था। ये नौकाएं तीर्थ यात्रियों को रामेश्वरम से धनुषकोडी तक ले जाने लाने के काम आती थी। वे शाम की नमाज के लिए एक कलाम को प्रतिदिन मस्जिद ले जाते थे। वे कलाम को कलेक्टर बनाना बनता देखना चाहते थे। पैरा कलाम की माता घर का पूरा काम करती थी तथा वह बहुत ही सौम्य और नेक महिला थी। उनका प्रतिदिन का नियम था कि अभ्यासगत के रूप में आने वाले अतिथियों को भोजन कराने के पश्चात ही स्वयं भोजन करती थी। कलाम अपनी माता के साथ ही रसोई के नीचे बैठकर खाना खाया करते थे। उनकी माता केले के पत्ते बिछाती और फिर उस पर चावल और सुगंधित स्वादिष्ट सांभर परोसती थी। साथ में घर का बना अचार और नारियल की ताज़ा चटनी भी होती थी। पैरा कलाम के माता पिता कुल मिलाकर समाज के आदर्श दंपति के रूप में देखे जाते थे। कलाम को अपने पिताजी से विरासत के रूप में ईमानदारी, आत्मानुशासन और करुणा का भाव मिला। कलाम का अहम शून्य सादगीपूर्ण जीवन उनके माता पिता की ही then है। दुर्भाग्य की बात है कि वे दोनों अब इस संसार में नहीं हैं। पैरा कलाम का परिवार में लाडले होने की वजह से शिक्षा ग्रहण करने हेतु रामेश्वरम पंचायत प्राथमिक शाला में दाखिला करवा दिया गया। उनके साथ उनके पिता के अभिन्न मित्र पक्षी लक्ष्मण शास्त्री, जो रामेश्वरम मंदिर के मुख्य पुजारी थे, का बेटा रामनाथ शास्त्री भी पढ़ता था। दोनों पक्के दोस्त थे तथा कक्षा में साथ साथ ही बैठते थे। कलाम टोपी पहनते थे, जो उनकी मुस्लिम होने की निशानी थी, और अमरनाथ जनेऊ पहनते थे, जो उनकी हिंदू होने की निशानी थी। एक दिन कक्षा पाँच में नए शिक्षक आए। उन्होंने जब प्रथम पंक्ति में ब्राह्मण को बैठे देखा तो कलाम को आदेश दिया कि वह उठकर अंतिम पंक्ति में चला जाए। यह बर्ताव रामनाथ को बहुत बुरा लगा और वह भी कलाम के पीछे पीछे चलकर उनके साथ ही बैठ गया। शाम को जब दोनों घर पहुंचे तो काफी उदास थे।
दोनों ने यह बात अपने अपने पालकों को बताई। रामनाथ के पिता पक्षी लक्ष्मण शास्त्री, जो कि रामेश्वरम मंदिर के मुख्य पुजारी होने के कारण काफी प्रभाव रखते थे, न ने उसे शिक्षक को अपने घर बुलाकर कहा कि तुम्हें निर्दोष बच्चों के दिमाग में इस तरह सामाजिक असमानता और सामाजिकता का विष नहीं घोलना चाहिए। उन्होंने उस शिक्षक से साफ साफ कह दिया कि या तो वह क्षमा मांगे या फिर स्कूल छोड़कर यहाँ से चला जाए। उस शिक्षक ने अपने व्यवहार पर न सिर्फ दुख व्यक्त किया बल्कि अंततः उसमें बदलाव भी आ गया और कलाम ने यहाँ से पांचवी कक्षा उत्तीर्ण कर ली। पैरा कलाम के सामने प्रश्न उत्पन्न हुआ कि अब आगे क्या किया जाए, क्योंकि रामेश्वरम में पांचवी कक्षा के बाद कोई स्कूल नहीं था। उनके पिता की इच्छा थी कि कलाम कम से कम माध्यमिक स्तर तक की शिक्षा तो ग्रहण करे। पक्षी लक्ष्मण शास्त्री का भी आग्रह था कि कलाम पढ़ने में अच्छा है, अतः उसे पढ़ाई चालू रखनी चाहिए। खैर, जैसे तैसे उन्हें सबसे नज़दीक रामनाथपुरम के श्वार्ट्ज हाई स्कूल में दाखिला दिला दिया। वे रोज दो घंटे पैदल चलकर स्कूल जाने लगे। स्कूल से लौटकर वे भाई की पान की दुकान में भी मदद करते थे। दादा जब उन्हें पढ़ाई में पूरा ध्यान लगाने को कहते तो उनका जवाब होता कि किताबी ज्ञान तो किताबों से मिल जाएगा, लेकिन अनुभव तो काम काज करने से ही मिलेगा। वे बहुत मेहनती थे। विज्ञान और गणित उनके प्रिय विषय रहे तथा उन्होंने प्रत्येक कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया। यहाँ उनके विज्ञान के शिक्षक आर्य दुर्रे सोलोमन का बहुत अच्छा प्रभाव पड़ा। उनका कहना था कि जीवन में असफलता प्राप्त करने के लिए तीन बातें, इच्छा, विश्वास और आस्था बहुत जरूरी है।
इन्हीं शिक्षक के सानिध्य से कलाम में आकाश में उड़ने की प्रबल इच्छा शक्ति जागृत हुई। पैरा। कलाम द्वारा माध्यमिक शिक्षा पूरी करने के बाद उनके पिता ने कहा, तुम बहुत पढ़ लिए, अब किसी स्कूल में शिक्षक बन जाओ। इस बार फिर पक्षी लक्ष्मण शास्त्री मदद के लिए सामने आए। उन्होंने कहा, कलाम बहुत होशियार है, उसे आगे पढ़ाओ और कम से कम उसे स्नातक तो बनाओ। यदि तुम लोग नहीं पढ़ा सकते तो मैं इसकी पढ़ाई का पूरा खर्च वहन करूंगा। इसके भविष्य के लिए उच्च शिक्षा प्राप्त करना जरूरी है। नौकरी तो बाद में भी मिल जाएगी। दादा की इच्छा भी थी कि कलाम आगे पढ़े, अतः उन्हें वर्ष उन्नीस सौ पचास में तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ कॉलेज इंटरमीडिएट करने हेतु प्रवेश दिला दिया। एक दिन कलाम ने समाचार पत्र में आलेख स्पिरिट फायर पढ़ा। यह दुनिया का प्रथम रॉकेट था जो आज भी ब्रिटेन के वार म्यूजियम में रखा हुआ है। उन्हें यह आलेख बहुत अच्छा लगा और इसे बार बार पढ़ने से उनके मन में रॉकेट के बारे में और अधिक जानकारी एकत्रित करने की जिज्ञासा पैदा हुई। उन्होंने रामायण तथा महाभारत जैसे पुराने ग्रंथों का अध्ययन कर निष्कर्ष निकाला कि मिसाइलों जैसे शास्त्रों का उत्पादन तो हमारे ही पूर्वजों द्वारा किया गया था। आकाश, पृथ्वी, त्रिशूल, नाग आदि प्राचीन शास्त्रों के नाम थे और हमारी गुलामी के समय यह ज्ञान विदेशों द्वारा हथिया लिया गया। तभी उन्होंने इस दिशा में काम करने का निश्चय कर लिया था। स्टॉप। Dictation समाप्त होती है। अब आगे देखिए आप, मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलना। इसी तरीके के वीडियो मिलेंगे आपको। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही।